मनिपूर में नक्सली हमले में शहीद हुए जिला मंडीप के पंडो गाम निवासी इंदर सिंग का बुद्वार को पूरे सैनिक और राज के समान के साथ अंतिम संसकार कर दिया गया सहीद का पार्थिक शरीद सुभा करीब नौ बजी उनके घर पहुंचा तिरंगे में लिप्टे पार्थिक शरीद को घर के आंगन में अंतिम दर्शनों के लिए रखा गया लेकिन शत्विशत सब्दे होने के कारण परिजनों को सब खोल कर नहीं दिखाया जा सका शव के घर पहुंचते ही परिजनों का रो रोकर बुरा हाल हो गया इलाके में आए लोगों ने इंदस सिंख अमर रहे के नारे लगा कर ये संदेश देने का प्रियास किया कि नकसलवाद के खिलाब लड़ने के लिए सबी एक चुट हैं घर पर अंतिम दर्शन करवाने के बाद शहीद की शव यात्रा शुरू हुई जिसमें सांसद राम शूप शर्मा सदर के विधायक अनिल शर्मा नाचन के विधायक विधायक विनोत कुमार जी जिला परशित की अधिक्षा चंपा ठाकूर उपयक्त मंडी मदन चुहान और एस्टियम सदर पूजा चोहान सहीद अन्यनेता और परश्याशन का धिकारी भी मौज़ूत रहे अन्तिम यात्रा में लोगों ने बड़ी संख्या में अपनी उपस्तिती दर्च करवाई पंडोस्तित शमसान घाट पर शव को पहले सलामी दी गई और मातमी दुन बजा कर शोक प्रकट किया गया यहां पर सहीद के साथ वर्शिय बेटे उदे सिंग ने अपने पिता की चीता को मुखागने दी लोगों में नकसलियों के द्वारा किये गए इस हरकत को लेकर भारी आक रोश देखने को मिला और नकसलवाद पर सरकार से कारवाही की मांग उठाई यहीं स्थानिय पंचायत ने साशन और परिशाशन से सहीद इंदिसिंग के नाम पर इलाके में समारक बनाने की मांग भी की यहां की समस्त जनता को इनके जाने का बहुत दुख है और रास्ट के लिए समर्पित हुए इसके हमारे इलाके में इसका गर्व है और हमारी समस्त जनता की यह मांग है कि जैसे साहिद पूरण चंद के नाम से यहां पैट्रॉल पंप खोला गया ठीक उसी परकार इंदर सि के नाम से यहां पंडो में गैस अजन्सी खोली जाए यह हमारी प्रसासन और सरकार से मांग है वही सांसद राम श्रूप सर्मा और विधायक अनिल शर्मा ने सहीद की सहाधत पर अपनी समवेद नाय प्रकट की और सरकार की तरब से पेडित परिवार को हर संभव सहाइता देनी का भरोसा दिलाया की है उसके लिए सब्रा देश देश के यहां पने तरफ से करेंगे पुरा प्रयास करेंगे कि कि मुद्रे सरकार जिस तरिक से से स्हीदों के लिए कर रही है उन्हाय के बड़ी जानिक को छोड़ गया सहीद की सहादत पर जहां परिवार सहीद पूरे इलाका वासियों को गरब महसूस हो रहा है वहीं इस बात का दुख भी है कि उनके इलाके का एक रन बाकुना अब इस दुनिया में नहीं रहा